नमस्कार दोस्तों, फैंटेसी स्पोर्ट्स प्रोफेसर के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे fantasy tips and best Dream11 combination for Dortmund versus Bayern Munich. Bundesliga का ये ब्लॉकबस्टर 26 मई को रात को 10 बजे होगा। जैसे हमने देखा है दोस्तों, Bayern Munich टेबल टॉपर हैं और बोरुसिया Dortmund उनसे चार पॉइंट्स पीछे सेकेंड पोजीशन पर हैं। ये दोनों ही टीम बहुत ही आक्रामक फुटबॉल खेल रही हैं और एक अलग यूनिवर्स से हो वैसा महसूस कराती हैं। पिछले गेम वीक अगर आप देखो तो Dortmund ने वुल्फ्सबर्ग को टू नील हराया, जबकि Bayern Munich ने फ्रैंकफर्ट को अपने घर पे फाइव टू हराया। Bayern Munich की अगर हम बात करें तो ये पिछले तेरह गेम्स में अनबीटन है, जिसमें से बारह गेम्स जीत चुकी है। अगर हम पिछले पाँच गेम वीक की बात करें बायर्न की, तो उन्होंने अठारह गोल स्कोर करके चार गोल्स कंसीड करे हैं। Dortmund की बात करें तो वो तो अब तक सीजन में अपने घर पर अनबीटन है और उन तेरह गेम्स में जो वो घर पे खेली हैं केवल दस गोल्स कंसीड करे हैं। अगर हम पिछले पांच लीग गेम्स की बात करें तो Dortmund ने ग्यारह गोल स्कोर करके एक ही गोल कंसीड करा है। की स्टैट्स की बात करें तो Dortmund बायर्न की पिछली पांच मीटिंग में और अदर पिछली छः मीटिंग में Dortmund केवल एक बार जीत चुकी है और पांच बार हारी है। बायर्न ने इन सभी छः के छः गेम्स में एटलीस्ट दो गोल्स तो मारे हैं। Dortmund अपने लास्ट सिक्स लीग मैचेस में जीत पा चुकी है और उसमें से पांच में उन्होंने क्लीन शीट्स रखी है। ऐसे और इंटरेस्टिंग स्टैट्स और Analysis के लिए आप हमारा TELEGRAM Channel ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एक्सपेक्टेड इलेवन में कोई सरप्राइजेज नहीं होंगे और पिछले गेम वीक की तरह सेम गेम्स उतरेंगी। अगर हम की प्लेयर्स की बात करें तो बायर्न से है लेवांडोव्स्की और नाबरी, ये दोनों ही बहुत बढ़िया फॉर्म में हैं और लेवांडोव्स्की अब तक सत्ताईस गोल स्कोर करके तीन गोल्स में असिस्ट करी है। Dortmund की तरफ से जडॉन सांचो और एरिक हालांड उनके दो टॉप प्लेयर्स हैं। सांचो ऑन एंड ऑफ खेल रहे हैं और थोड़ी इंजरी उनकी अब तक ठीक हुई नहीं है, तो हालांड हमारे टॉप पिक होंगे वहां से, जिन्होंने अब तक टेन गोल्स मार के दो असिस्ट करे हैं। और दोस्तों याद रखना, ये सिर्फ दस गेम्स में उन्होंने किया है। इसके अलावा गुरेरो एक और एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं जो Dortmund की तरफ से आ खेलते हैं। सजेस्टेड इलेवन की बात करें दोस्तों तो हमने एक head to head small league combination बनाया है जिसमें एक्सपेक्ट करा है कि दोनों टीम्स स्कोर करेंगी। यहाँ कैप्टन लेवांडोव्स्की होके वाइस कैप्टन हजार्ड है। जैसे आप देखेंगे दोस्तों, हमने अटैकिंग डिफेंडर्स भी भरे हुए हैं इस कॉम्बिनेशन में। हमारी ग्रैंड लीग टीम की ऐसी है, क्योंकि Dortmund का डिफेंस टाइट है घर पर, कि Dortmund क्लीन शीट के साथ जीत जाएगी। हाँ, इसीलिए इसको हमने ग्रैंड लीग टीम की टीम कही है, जहां कैप्टन हालांड होकर वाइस कैप्टन गुरेरो होंगे। दोस्तों जैसे हमने कहा है, ये हमारी फाइनल टीम्स नहीं है। फाइनल टीम्स आपको हमारी TELEGRAM Channel पे डेडलाइन से बीस मिनट पहले मिल जाएंगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक कीजिएगा और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जल्द हम आपसे मिलेंगे और क्रिकेट और फुटबॉल गेम्स की Analysis के साथ। धन्यवाद।